एक बहन जी आज हमसे जब हम नीचे उतरे थे जहां हमारा निवास है, वहां हमको एक बहन जी मिली थी, वो यहां भी आई हैं, पत्रकार हैं, NDTV वाली। तो वो कह रही थी पर्चा कैसे बनाते हैं, बुलाते कैसे हैं, अगर आई हो तो आ जाओ, हम तुम्हें बता देते हैं। जय सिया राम, हर हर। हाँ आप हो, कौन सी टीवी है, हैं? अच्छा, अब तुमने देख लिया हम कैसे पर्चा बनाते हैं, कहो तो तुम आओ बना के बताइए और छीलिए तुम्हें। इधर आओ, कैसी पत्रकार हो। आइए बहना, हमने लिख लिया, बैठो, माइक लो,
जी।
पूछिए आप कौन सी टीवी से हैं?
NDTV.
तो आपने क्या पूछा था कि कैसे पर्चा बना लेते हैं?
जी हाँ।
क्या जानना चाहती हैं, कैसे हम बना लेते हैं? जान सकती हैं, देख सकती हैं। हमने आपके आने के पहले ही आपके विषय को लिख करके रख लिया। आपकी पत्रकारिता में, आपकी बुद्धि में, आपकी दिमाग में जितनी दम हो ताकत लगा लीजिए, चारों खाने चित्त नजर न आओ तो कहना। और कोई हम अभिमान में नहीं, बालाजी के स्वाभिमान में बोल रहे हैं, बहुत प्रेम पूर्वक बोल रहे हैं, ओवर कॉन्फिडेंस में भी नहीं बोल रहे हैं। एक बात और हम आपको बताएं,
गुरुजी, गु, गुरुजी हमने भी अभिमान में नहीं बोला, हमें पता है आप हमारे जैन संतों के लिए भी कितना अच्छा बोलते हैं।
हम सबके लिए हैं, सबको मानते हैं।
अ,
पुल-, श्री आ, पुलक सागर जी महाराज जी, सबको ही हमारी आत्मा है और हम बोलते हैं।
जी हाँ, जी हाँ, उस, उस प्रोग्राम में भी मैंने आपको सुना, देखा।
जैन जिन शरणम तीर्थ में भी हम गए।
जी बिल्कुल
क्या जानना है आपको, आप खुद परीक्षा ले लीजिए। दूसरों को हम बुलाएंगे, शायद तुम्हारे मन में संदेह रहेगा।
जी।
दूसरों को जिनको हम बुला रहे शायद वो हमारे हों या हमारे लोगों ने पता कर लिया हो, क्योंकि तुम्हारे दिमाग में यही कीड़ा है न कटु, इसीलिए हमने तुम्हें बुलाया है कि अपना कीड़ा खत्म करो, झंझट खत्म। न दिल्ली दूर है न संसद दूर है, अपना तो दरबार खोलो ही है। पूछो,
नहीं गुरुजी, हम हमेशा आपको सुनते हैं। हमारा 18 वर्ष का बालक है जो आपको बहुत सुनता है, और अभी वो घर में करेली में है, बाहर पढ़ते हैं वो, पर पता नहीं भीड़ भाड़ के कारण शायद आना नहीं चाहा उसने।
कोई बात, क्या जानना है,
गुरुजी कुछ है विवाद काफी वर्षों से है जो हल नहीं हो रहा है हमारे घर को लेकर।
कौन सा,
जो सामने वाला पक्ष है उनको बहुत समझा रहे हैं हर प्रकार से।
वो कौन है?
वो जो सज्जन है वो बहुत सारी चीजों में फंसे हुए हैं, कुछ गलत काम है उनके, कानूनी कार्रवाई भी चल, अब मैं क्या बोल दूं गुरुजी, यहाँ इस मंच से मैं क्या बोलूं?
तो वो गुंडा है, हाँ जी, तो मकान का विवाद है, ठीक।
बिल्कुल है गुरुजी, बहुत समय हो गया, बहुत लंबा।
एक विषय और, आपके दो विषय हैं
जी गुरुजी,
और पूछे।
बच्चे का भविष्य वो बाहर पढ़ रहा है।
पढ़िए, नीलम जैन नामक NDTV की मीडिया से आई हैं।
जी
पढ़िए, परीक्षात्मक भाव है, बेटे के कैरियर का विषय पूछेंगी, जॉब होगी, आशीर्वाद चाहती, पेट पीड़ा, मकान का विवाद निपट जाएगा, पक्ष में होगा, जाओ आशीर्वाद है।
बिल्कुल सर। जी
क्या ये एकदम सही?
जी गुरुजी ने जो कुछ भी लिखा है, मैं NDTV की पत्रकार हूँ, इन्होंने अक्षरशः एक एक अक्षर बिल्कुल सत्य लिखा है। और ये बात मैंने कहीं किसी से नहीं की थी, मैं बस यहाँ पर मन में लेकर ये बात बैठी थी जो गुरुजी ने जान ली।
बालाजी ने जय सिया राम।
बालाजी महाराज की जय, गुरुजी की जय,
उनको भी लाभ होगा, पति भी स्वस्थ रहेंगे, परिवार पे कृपा रहेगी, बच्चा सफल होगा, विवाद निपट जाएगा, दुश्मन दूर हो जाएंगे, पत्रकारिता जिंदा रहे, लेकिन लौट के हमसे ना फंसियो। जय सिया राम, जय जिनेंद्र।
जय बालाजी, जय गुरुदेव की जय, सिया राम।
कहो चले। अच्छा तो कल आ जाना, कल दीक्षा दे देंगे। कौन कौन आया है? तुम्हारे पिताजी आए? कहाँ हैं? कहाँ हैं? ऐसे किसी और को इशारा ना कर देना। <laughs> अच्छा, ये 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 भी हमारा पगला चेला है, बहुत अच्छा पगला चेला है। ठीक है, आप शरणागति ले लेना, मंत्र दीक्षा ले लेना। कल है ना दीक्षा, कल आ जाना सुबह से, व्रत रहना, कुछ खाना पीना नहीं, ठीक? जा, आशीर्वाद। अब तो नहीं है तुम्हें संदेह NDTV? हाँ।